ये बहुत बड़ा स्कैम बता रहा लड़का, ये बहुत बड़ा स्कैम, क्योंकि क्योंकि इस देश में इस देश में जो बेरोजगारी का आलम है, इस बेरोजगारी के तहत एक बहुत बड़ा ठगी का रैकेट चल रहा है हर स्तर पे। ये मेट्रो की तो बातें निकल के बाहर आई है, लेकिन हर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, एजेंसियां चला रहे हैं, क्योंकि इस देश का बेरोजगारी अपने चरम पे है और एक उस बेरोजगार को ठगने के लिए बहुत बड़े पैमाने पे जाल बिछाया जा रहा है इस देश में, ताकि इस देश के चौसठ प्रतिशत युवा जिनकी अभी जो यंग है उनको किस तरह से टारगेट करना है और उनसे किस तरह से ठगी करना है। किसी कोई किसान का बच्चा है, कोई मजदूर के बच्चे होंगे। आपने कितने पैसे दिए थे घूस के?
मैंने एक लाख सत्तर हजार रुपए दे के भर्ती हुआ था मैं।
आप, आप आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी किसान हैं, खेती करते हैं और मैं उनका हाथ भी बटाता हूँ और मेरी अभी ग्रेजुएशन चल रही है।
ये उन नौजवानों के लिए बहुत बड़ा संदेश है जिनको सरकारी नौकरी के नाम पे झांसे में लेकर के और कह रहे हैं कि डेढ़ से दो लाख रुपए वसूल लिया जाएगा, दो महीने बाद लात मार दी जाएगी और फिर नए मुर्गे तलाशे जाते हैं ताकि उनसे दो लाख रुपया लिया जाए। सावधान हो जाएगा, ये तो फंसे पड़े हैं, आप मत फंस जाइएगा। मेरा मकसद है आपको सचेत करना।
लगभग 10-12 कंपनियां हैं पूरे दिल्ली मेट्रो के अंदर जो इस स्कैम में शामिल है। जेएमडी का एक मामला सामने आया है। इन 10 सालों में अगर हम लोग देखें, ये बता रहे हैं।
एमडी का जो पहन रखा है ये यही बताओ ना, नाम बताओ ना।
जेएमडी कंसल्टेंट कंपनी का नाम है। ये लड़कों को भर्ती करती है डेढ़ से दो लाख रुपए लेकर अपने दलालों द्वारा, ठीक है। इनको बोला जाता है कि आपको महीने में छब्बीस ड्यूटी दी जाएंगी और उसकी सैलरी होगी बीस पर डे के हिसाब से इन्होंने सैलरी रख रखी है आठ सौ छियासठ रुपये। फिर ये क्या करते हैं कि लड़कों के साथ, एम्प्लॉय के साथ ये बोलते हैं महीने में अगर आपको छब्बीस ड्यूटी चाहिए तो अपनी सैलरी में हिस्सा देना पड़ेगा।
कहाँ दो लाख रुपए लेकर नौकरी लगवाते हैं, आपके लिए कहाँ वैकेंसी है?
इसी बात के लिए तो मैं जनता को जागरूक करवाना चाहती हूँ कि जे एम मतलब ये मेट्रो बाहर
ये जेएमडी नहीं, दिल्ली मेट्रो बोलिए। जेएमडी तो सिर्फ एक एक, एक, एक वहां पे कॉन्ट्रैक्ट में काम करवा रहा है ना कंपनी है।
सर।
जेएमडी की क्या हैसियत है? हर संस्था में भ्रष्टाचार है। आप कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर उठा के ले लीजिए, जो नारा लगा के आए थे बहुत हुआ भ्रष्टाचार, अब की बार मोदी सरकार, अब तो हर जगह है भ्रष्टाचार क्योंकि है मोदी सरकार। ऐसा हम कह सकते हैं क्या? या हम केजरीवाल की बात करें, वो भी भ्रष्टाचार के बदौलत ही आए थे। तो जी आज दिल्ली में खड़े होके जब ये नौ नवयुवक मेरे पीछे जो खड़े हैं, ये दिल्ली मेट्रो में बहुत बड़ा भ्रष्टाचार, क्यों? क्योंकि नौकरी का लालच देने के, और ये जो नौजवान लड़के हैं इनको, इनके परिवार की स्थिति क्या होगी आप समझ सकते हैं, क्योंकि दस बारह हजार की नौकरी कर रहे हैं कुल मिला के। उस दस बारह हजार की नौकरी पाने के लिए कोई डेढ़ लाख कोई दो लाख रुपए घूस दिए और उस घूस देने के बाद जो नौकरी मिली है तो सुन के आपको ताज्जुब होगा। और एक, एक ऐसी संस्था यानी कि दिल्ली मेट्रो जिसके अंदर ये लोग काम करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट पे है, उस कॉन्ट्रैक्ट की नौकरी पाने के लिए दो दो लाख रुपए घूस, और नौकरी मिलने के बाद इनसे किस तरह से इनका शोषण होता है, इन्हीं से पहले आपको सुनवाता हूं मैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम बबलू सिंह है सर।
बबलू जी, पहले ये बताइए कि बहुत बड़ा ये आरोप आप जो बैनर लेके बैठे हैं कि दिल्ली मेट्रो के अंदर जो संविदा कर्मचारी को रखा जाता है, जिसके तहत आप लोग भी आते हैं, एक तो पैसा लेके नौकरी दिया, उसके बाद उस नौकरी में तीस दिन का कोई आ, काम मिले गारंटी नहीं है, यानी कि ये दिहाड़ी मजदूर है, जिस दिन काम मिलेगा उस दिन सात सौ रुपए इनको मिलेंगे। अब वो दस दिन मिले या पंद्रह दिन मिले, पंद्रह दिन मिले तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, दस हजार पाँच सौ रुपए मिल जाएंगे उस महीने में, नहीं मिले तो किसी को पाँच हजार छह हजार। लेकिन बहुत बड़ा एक आरोप है कि डेढ़ लाख दो लाख देने के बाद वो जो दस हजार रुपए मिलेंगे इनको, अगर उतना दिन काम मिला तो उसमें से पांच हजार रुपए घूस के तौर पे इनसे ले लिया जाता है जीएसटी के नाम पे। ये कौन सा नया भ्रष्टाचार है? अब बताइए आप, हुआ क्या?
मैं सर कंपनी के मालिक जो है योगवीर सिंह योगी जी तो उनके पास गया था। मैं मेट्रो का वर्कर नहीं हूँ, मैं सन 2012 में इनके साथ काम किया था। तो ये ऐसा ही करते थे कि बच्चों से ज़बरदस्ती रियान लिखवाना। तो मैं उनके पास गया, मेरे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट इन्होंने गायब कर रखे। मैंने कि सर मुझे डॉक्यूमेंट चाहिए। तो कुछ बच्चे मुझे वहाँ पर मिले कि सर मेरा भी न्याय करवा दीजिए। मैंने कि क्या न्याय है? मैंने कि आपको संगठन देना पड़ेगा, साथ देना पड़ेगा, मैं तुम्हारी आवाज़ उठाऊंगा। तो उन्होंने कि क्या देना पड़ेगा? मैंने कि आप साथ खड़े हुई है, प्रूफ लाइए। तो कुछ एक मेरे साथ लड़का मिला था भानु, ये आत्महत्या करने के लिए तैयार था। इससे ज़बरदस्ती रियान लिखा रहे थे क्योंकि एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये नौकरी के लिए दे दे के आया था। तो योगवीर सिंह योगी जी से मैंने बोला, मैंने कि आपके यहाँ भ्रष्टाचार होता है कि आप एक भी बच्चा मेरे खिलाफ खड़ा कर दो तो मैं सारे बच्चों को पैसे वापस करूंगा। आज मेरे साथ सौ बच्चे हैं, दो सौ भी होंगे, तीन सौ भी होंगे।
अच्छा नहीं, एक मिनट, let's precise it. आप अभी मेट्रो में काम नहीं करते, ये बच्चे तो करते हैं ना, आप लोग मेट्रो में
जी।
हाँ जी, मैं हाँ जी हाँ।
काम करते हो ना, तो मुझे ये जानने की जरूरत है कि आपके साथ हुआ क्या है, मुझे बिल्कुल छान करके फिल्टर करके बताइए।
मैं बिल्कुल आपको साफ साफ शब्दों में बताना चाहूँगा कि जो मेट्रो के नाम पे ठगी चल रही है, आपको सबको बाहर से लगता है मेट्रो कितनी अच्छी है, कितनी सुत, मतलब सुथरी है, साफ सुथरी है।
हाँ।
अंदर अगर जो आप इसका सच जानने की कोशिश करोगे तो ये इतनी भ्रष्ट है शायद कि आप सोच नहीं सकते, इतनी भ्रष्ट है ये अंदर से। कैसे कि ड्यूटी के नाम पे पाँच हजार रुपये जो बड़े काउंटर है, आपको मैं छोटी वैसे बताता हूँ, जो छोटे स्टेशन है बड़े, हाँ टोकन काउंटर की बात कर रहा हूँ, जो बड़े स्टेशन है।
कौन सा काउंटर, टोकन काउंटर की बात, रुको, आप समझना चाहिए लोगों को। टोकन काउंटर पे नौकरी देने के नाम पे आप लोगों की भर्ती होती है, उस भर्ती में क्या होता है, क्या पैसे कैसे लिया जाता है, ये
नाम पे भर्ती होती है। उस भर्ती में एक इनके जो सुपरवाइजर है उन्होंने अपना जाल बिछा रखा है, उनके थ्रू डायरेक्ट पैसे लेते हैं बाई कैश, कोई चेक या ऑनलाइन पेमेंट नहीं लेते, वो कैश लेते हैं और लेने के बाद में ये उनकी प्रक्रिया कराते हैं और इनको दो साल रखते हैं बच्चों को।
घूस कैसे लिया जाता है? हाँ बताइए, कैश लिया, ठीक है, कितने पैसे लेते हैं, कितना रेट क्या है, मतलब फिक्स कुछ नहीं होता।
ये जिससे हाँ जिससे लगभग एक एक लाख रुपए मिनिमम है और मैक्सिमम इनका कोई आंकड़ा नहीं है, शकल देखने के बाद में मांगते हैं ये।
ठीक है, एक लाख रुपए ले लिया घूस के नाम पे, नौकरी उसको उसमें रख लिया, ठीक है।
हाँ जी, उसमें रख लिया।
वो कंपनी है डीएमडी जो आपने ले रखी है, जे सॉरी जेएमडी कंपनी है, वो कंपनी उसके जो लोग हैं या उसके जो बिचौलिए होंगे उन्होंने आपको रख लिया नौकरी पे, एक लाख रुपए ले लिए।
JMD JMD consultant प्राइवेट लिमिटेड। हाँ जी। बिल्कुल बिल्कुल।
कितनी तनख्वाह के नाम पे रखते हैं?
ये तनख्वाह बताते हैं पर डे के हिसाब से आठ सौ छियासठ रुपये अभी हमारा प्रेजेंट में चल रहा है, लेकिन हमें छब्बीस ड्यूटी नहीं दी जाती। उसके नाम पे हमें मिलती है पंद्रह ड्यूटी, चौदह ड्यूटी, दस दस ड्यूटी भी मिलती है, पाँच पाँच ड्यूटी भी मिलती
पंद्रह ड्यूटी मिल गए, एक सौ पाँच, ग्यारह हजार रुपए महीने पर गए, पंद्रह औसत मान लो।
बिल्कुल।
अब उस ग्यारह हजार रुपए में आ, उसमें क्या होता है ये बताइए।
सर कुछ नहीं होता, उल्टा कर्जा चढ़ गया जब से यहाँ पे रह रहे हैं, पाँच हजार रुपये में रेंट में लेत के रह रहे हैं।
आपने बोला कि पांच हजार रुपए, अभी आपसे बात हो रही थी, पांच हजार रुपए उसमें से भी घूस लेते हैं, किस नाम पे लेते हैं वो?
हाँ जी, उसमें से भी सर वे कहते हैं कि ये जीएसटी के नाम पे जाता है, लेकिन जीएसटी के नाम पे वो ठगी है सबसे ज्यादा, ऊपर जाएगा तुम्हारी ड्यूटी प्रॉपर मिलेगी। और ये छब्बीस ड्यूटी के नाम जब देते हैं, जब हमें पाँच हजार रुपए अपनी तनख्वाह से
एक मिनट, एक मिनट, जीएसटी के नाम पे अगर पैसा काटते तो कोई पर्ची, कोई स्लिप, कुछ भी नहीं।
कुछ नहीं।
तो आपका मान लीजिए, मैं उदाहरण के तौर पे बात करूं, आपकी तनख्वाह बनी है उस महीने ग्यारह हजार रुपए, आपको कितने पैसे देंगे वो?
हाँ जी। अगर जो हमारी ग्यारह हजार रुपये तनख्वाह मिली है तो हमें जो कटपिट के मिल पाता है इनके पास से, वो अकाउंट में ग्यारह लेके बाई हैंड लेते हैं, तीन तीन हजार रुपये हम उसमें से भी देना पड़ता है हमें।
पांच हजार रुपए कैसे कटेंगे ये बताओ मुझे।
पाँच हजार रुपये सर छब्बीस ड्यूटी पे काटते हैं हमारे।
पांच हजार छब्बीस ड्यूटी पे, यानी अच्छा ये कह रहे हैं कि प्रो राटा बेसिस पे पैसे काटे जाते हैं।
हाँ जी, छब्बीस।
अगर 26 ड्यूटी किसी ने पूरे करे हैं तो पांच हजार रुपए कटेंगे। अगर मान लीजिए किसी को दस हजार रुपए ही मिल रहे हैं तो किसी से दो हजार, किसी से ढाई हजार ऐसे कटेंगे, राइट?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल राइट है।
ये ये क्लैरिफिकेशन जरूर था। ठीक है, वो जीएसटी के नाम पे काट लिया।
जीएसटी के नाम पे काटते हैं।
तो आप लोगों का जब भर्ती किया गया था ये सब चीजें बताई गई थी,
जी। नहीं, हमें कुछ नहीं बताया गया, कुछ भी नहीं बताया गया। और बाकी एक एक स्टाम्प इन्होंने हमसे ब्लैंक लिया, सभी बच्चे ने अपना दस दस रुपए का ब्लैंक स्टाम्प अपने अंगूठे और साइन करके जमा।
आपने कितने पैसे दिए थे घूस में?
मैंने एक लाख सत्तर हजार रुपए दे के भर्ती हुआ था मैं।
आप, आप आपके पिताजी क्या करते हैं?
मेरे पिताजी किसान हैं, खेती करते हैं और मैं उनका हाथ भी बटाता हूँ। और मेरी अभी ग्रेजुएशन चल रही है, उस दौरान में मैंने सोचा कि शायद ड्यूटी के साथ में मैं अपनी पढ़ाई कर लूँ।
वो पैसे कहां से लाए थे आप?
मैंने ये ब्याज पे पैसे लिए थे, तीन परसेंट के ब्याज से मैंने गांव में से उठा के पैसे इनको दिए, लेकिन वे आज तक पैसे भी नहीं जा पाए।
तीन परसेंट ब्याज पे कॉन्ट्रैक्ट की नौकरी दिल्ली मेट्रो में लेने के लिए इन्होंने पैसे लिए। अमूमन मान लीजिए दो लाख रुपए किसी ने कर्ज लिए तो छह हजार रुपए, तीन परसेंट ये ब्याज कर रहे हैं, छह हजार रुपए ब्याज का पैसा जाएगा उस लाला को, साहूकार को। अब आप सोचिए छह हजार रुपए इसकी तनख्वाह नहीं है तो इसके घर वाले ने जो पैसे दिए, क्या सोच के पैसे दिए, अब क्या, अब क्या हो रहा?
सर हमें बताया गया कि ये परमानेंट ड्यूटी है, कभी कुछ नहीं हटेगा और अच्छी ड्यूटी है और तनख्वाह भी हमें तीस हजार रुपये बताई गई, लेकिन हमें इसके भर्ती होने के बाद में कुछ और पता चला। इसका जंजाल बाहर से नहीं पता चल पाने का, आपको जब भर्ती हो जाओगे उसके बाद ही पता चल पाएगा।
ये बहुत बड़ा स्कैम बता रहा लड़का, ये बहुत बड़ा स्कैम, क्योंकि क्योंकि इस देश में, इस देश में जो बेरोजगारी का आलम है, इस बेरोजगारी के तहत एक बहुत बड़ा ठगी का रैकेट चल रहा है हर स्तर पे।
ये मेट्रो की तो बातें निकल के बाहर आई है, लेकिन हर बहुत सारे ऐसे लोग हैं, एजेंसियां चला रहे हैं, क्योंकि इस देश का बेरोजगारी अपने चरम पे है और एक उस बेरोजगार को ठगने के लिए बहुत बड़े पैमाने पे जाल बिछाया जा रहा है इस देश में, ताकि इस देश के चौसठ प्रतिशत युवा जिनकी अभी जो यंग है उनको किस तरह से टारगेट करना है और उनसे किस तरह से ठगी करना है। किसी कोई किसान का बच्चा है, कोई मजदूर के बच्चे होंगे, क्या कह रहे हैं आप बताइए।
मैं ये कह रहा हूँ, ये जो आप स्कैम कह रहे हैं ये आज से स्कैम नहीं है, लगभग 10-12 कंपनियां हैं पूरे दिल्ली मेट्रो के अंदर जो इस स्कैम में शामिल हैं। जेएमडी का एक मामला सामने आया है, इन 10 सालों में अगर हम लोग देखें, ये बता रहे हैं, चाहे वो एनसीएस हो, चाहे वो चाहे वो ट्रिक कंपनी हो, और इसके अंदर ऐसा नहीं है कि देखिए ये एकदम परमानेंट नेचर का काम है, टॉम ऑपरेटर का काम परमानेंट नेचर का काम है और इसके लिए स्थायी भर्ती होनी चाहिए।
फोर जी एम नंबर वन पे है।
हम लोगों की तो मांग हमेशा यही रही है कि अगर कॉन्ट्रैक्ट कंपनियां बदली भी जाती हैं तो वर्कर वही रहना चाहिए जो पहले कॉन्ट्रैक्ट कंपनियों में काम करता था। ये भर्तियों के नाम पे जो दो-दो लाख रुपए लेते हैं, हर पाँच साल बाद एक नई वर्कफोर्स आ जाती है और वो पुरानी वर्कफोर्स बाहर कर दी जाती है।
सर गलत कह रहे हो आप, दो साल रखते हैं।
अब तो दो साल हो गया, जब हमारे समय में था वो पाँच पाँच साल में हर बार नई घूस लेके भर्ती की जाती थी। और ये
एक सेकंड, यहाँ कैलकुलेशन बताना पड़ेगा। अगर किसी किसी स्टूडेंट से या जो जो नौकरी मांगने गए दो लाख रुपए लिया जाता है और इनको पाँच छः हजार रुपए महीने की सैलरी काट पीट के पकड़ा दी जाती है, तो एक साल का साठ हजार रुपये वापसी मिलता है इनको, यानी कि दो साल का एक सौ बीस हजार रुपये। घूस कितना दिया? दो लाख रुपए। ये कौन सी नौकरी है? ये आपके सामने है, बहुत बड़ा स्कैम है ये। और इसमें जो नौजवान फंसेंगे, खासकर मध्यम वर्गीय, मध्यम वर्गीय बच्चे कहाँ इस देश में सब निम्न वर्गीय बन के रह गए, सब पांच किलो अनाज वाली जनता तो ज्यादातर रह गई इस देश में सौ करोड़। तो ये जो जमीन जायदाद कुछ भी बेच के लाई है तो वो कहाँ से पैसे भरेंगे? क्या हुआ आपके साथ ये बताइए।
सर मेरा नाम विजय सिंह है, मैं DMRC में एक कॉन्ट्रैक्ट बेस पे कंपनी ये ठेकेदार के उस पर जॉब करती है, मतलब एम्प्लॉय भर्ती करती है, जिसका नाम है
ये जेएमडी का जो पहन रखा है, ये यही बताओ ना, नाम बताओ ना।
जेएमडी कंसल्टेंट कंपनी का नाम है। ये लड़कों को भर्ती करती है डेढ़ से दो लाख रुपए लेकर अपने दलालों द्वारा, ठीक है। इनको बोला जाता है कि आपको महीने में छब्बीस ड्यूटी दी जाएंगी और उसकी सैलरी होगी बीस पर डे के हिसाब से इन्होंने सैलरी रख रखी है आठ सौ छियासठ रुपये। फिर ये क्या करते हैं कि लड़कों के साथ, एम्प्लॉय के साथ ये बोलते हैं महीने में अगर आपको छब्बीस ड्यूटी चाहिए तो अपनी सैलरी में हिस्सा देना पड़ेगा। जीएसटी के नाम पर ये सभी की तनख्वाह में से हिस्सा मांगते हैं, घूसखोरी करते हैं और बोलते हैं अगर आपने हिस्सा नहीं दिया तो आपको दस से बारह ड्यूटी दी जाएगी। प्लस और इन्होंने दिवाली का बोनस किसी भी एम्प्लॉय का दिवाली का बोनस नहीं दिया। प्लस इन्होंने किसी भी एम्प्लॉय से ना साइन कराए ना डॉक्यूमेंट्स लिए और इन्होंने इंडियन ओवरसीज बैंक में सबके अकाउंट खुलवा दिए। और बिना साइन
बिना
उस अकाउंट को ऑपरेट कौन कर रहा है?
उस अकाउंट को मैं बताता हूँ, इन्होंने सैलरी भी डलवा दी उस अकाउंट में। फिर सैलरी डलवाने के बाद सब एम्प्लॉय को बुलाया जाता है और बोलते हैं कि आप अपनी किट ले जाइए और सैलरी निकाल लीजिए। मैं ये जानना चाहता हूँ इन अधिकारियों से, जब किसी एम्प्लॉय ने ना तो उसने साइन करे ना अपने डॉक्यूमेंट दिए, तो ये जवाब मेरी बैंक से भी यही अपील है कि आपने किसी का भी अकाउंट बिना डॉक्यूमेंट्स के कैसे खोल दिया? ना किसी यहाँ पे जितने भी एम्प्लॉय आपने किसी ने साइन करे, किसी ने डॉक्यूमेंट्स दिए?
नहीं, बिना तो
जी सर, मैं यही बोल
आप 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 भी मेट्रो में काम करती हो?
नहीं सर, मैं छः महीने से अपने बच्चे के लिए जॉब के लिए इसी कंपनी से चक्कर काट रही हूँ कि मैं बिना पैसे के जॉब के लगवाऊंगी, लेकिन छः महीने से कह रहे हैं वैकेंसी नहीं है, एक महीने बाद लगेंगे, दो महीने बाद।
तो जहां दो लाख रुपए लेके नौकरी लगवाते हैं, आपके लिए कहाँ वैकेंसी है?
इसी बात के लिए तो मैं जनता को जागरूक करवाना चाहती हूँ कि जे एम मतलब ये मेट्रो बाहर
ये जेएमडी नहीं, दिल्ली मेट्रो बोलिए। जेएमडी तो सिर्फ एक एक एक, एक वहां पे कॉन्ट्रैक्ट में काम करवा रहा है ना कंपनी है।
सर
जेएमडी की क्या हैसियत है?
दिल्ली मेट्रो की मेट्रो साफ सुथरी लगती है बाहर से बच्चों की, मेरे बच्चे की वो थी कि मैं मेट्रो में जॉब करना चाहती हूँ।
इसमें कहीं ना कहीं
अब मैंने जाना कि भाई क्या कहते हैं, चलो ठीक है मैं जी बच गई।
तो आप बच गई ना।
इन बच्चों को जब देखा मैंने कहा मैंने बहुत अच्छा करा जो मैंने अपने बच्चों को डिप्रेशन में नहीं डाला।
अब बताइए, ठीक है मैं समझ गया। अब बताइए कि आखिर जो इनके साथ फ्रॉड हुआ वो, और हमारे देश के जो और नौजवान है जो ठगी के लाइन में लगे होंगे उस मेट्रो में, कैसे उनको पहले तो इनको कैसे बाहर निकालेंगे और क्या संदेश देंगे जो ठगने से बच जाए वो?
संदेश यही देना चाहेंगे कि जो बच्चे फंस गए वो तो फंस ही गए हैं, अब इनके कोई झांसे में ना आए। मीडिया से भी यही अपील करता हूँ कि इनकी बात को ज़्यादा से ज़्यादा अपलोड करने की कोशिश करें कि जो भाई देखेंगे वो आगे ना इसमें जाए। जेएमडी कंपनी जो है बहुत फ्रॉड कंपनी है, इसमें अपने दलाल लगा रखे हैं। सन 2012 से मेट्रो का राज कर रही है ये, और इनके कुछ अधिकारियों के भी मिली भगत है।
और और सरकार से क्या अपील करेंगे जिसके
सरकार से अपील करेंगे ऐसी ब्लैक लिस्ट कंपनी की जाए और इस कंपनी भ्रष्ट कंपनी को मेट्रो से बाहर निकाला जाए। अगर दूसरी भी कंपनी कोई आती है तो इस तरीके का भ्रष्टाचार मेट्रो में नहीं होना चाहिए। हमारे बेरोजगार बिल्कुल फ्री लगना चाहिए, जीएसटी के नाम पर टैक्स नहीं होना चाहिए, इनके साथ न्याय होना चाहिए और इनको नौकरी से दोबारा लगाना चाहिए जो बच्चे निकाल दिए गए।
क्या कहना शॉर्ट में कहिए।
हाँ, मैं बस यही कह रहा हूँ, प्रिंसिपल एम्प्लॉयर इसके अंदर जो आरटीआई बताती है वो यही बताती है DMRC है। DMRC को जिम्मेदारी लेनी चाहिए अपने टॉम ऑपरेटरों की। कॉन्ट्रैक्ट कंपनी अगर कोई भी भ्रष्टाचार करती है तो उसको एम्प्लॉयज़ के साथ खड़ा होना चाहिए DMRC के प्रशासन को। ये मुख्य।
ये उन नौजवानों के लिए बहुत बड़ा संदेश है जिनको सरकारी नौकरी के नाम पे झांसे में लेकर के और कह रहे हैं कि डेढ़ से दो लाख रुपए वसूल लिया जाएगा, दो महीने बाद लात मार दी जाएगी और फिर नए मुर्गे तलाशे जाते हैं ताकि उनसे दो लाख रुपया लिया जाए। सावधान हो जाएगा, ये तो फंसे पड़े हैं, आप मत फंस जाइएगा। मेरा मकसद है आपको सचेत करना। हम्म।
नमस्कार, मैं तो दिल्ली सरकार और भारत सरकार से प्राइम मिनिस्टर एक ही निवेदन करूंगा कि हमारे देश के नौजवान जो मेरे देश के नौजवान के साथ जो ठगी हो रही है, अन्यथा दिल्ली में क्या भारत में जो भी कंपनी है सभी कंपनी का यही तालमेल है। इससे ज़्यादा हम क्या कहेंगे, हम तो चाहते हैं कि दिल्ली सरकार और भारत सरकार ऐसे कंपनी पर ठप्पा लगाए और ऐसे कंपनी पर पाबंदी लगाए और इन बच्चों को साथ सही फैसला करे और इनकी जो नौकरी लगी है वो नौकरी पे ध्यान देनी चाहिए, क्योंकि ये सब पंद्रह बीस साल के नौजवान है, अगर आज इनका फ्यूचर ऐसा रहेगा तो आगे इनका फ्यूचर क्या होगा। हम तो यही चाहेंगे कि जो भी कंपनी, मैं अपने एरिया में अपने देखता हूँ, ये सफाई वाले को नहीं छोड़ते, जीएमडी तो बहुत दूर की बात है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ये एक संदेश है और चेत जाइए, सचेत हो जाइए, नहीं तो आप भी ठगी का शिकार हो जाएंगे और कुछ सुनने वाला नहीं होगा। नमस्कार।